तो अब हम लोग सीखेंगे टू बाई टू का गुना। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे दो अंक ऊपर में दिया गया है और दो अंक नीचे में दिया गया है, तो इसको किस तरह से सॉल्व करते हैं समझते हैं। देखिए यहाँ पे दो को गुना हम लोग दो से करेंगे, यानी दो दूनी चार और चार लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। चार यहाँ पे लिखने के बाद फिर क्या करेंगे हम लोग, इस दो से इसको भी गुना करेंगे। फर्स्ट टाइम इसको गुना कर चुके हैं और इस टू से अब इसको भी गुना करेंगे, ठीक है। फिर दो का पहाड़ा पड़ेंगे दो बार, तो दो दूनी हो जाएगा चार, ठीक है। और ये दो से देखिए, इस दो से हम लोग दोनों को गुना कर चुके हैं और ये वाला दो बाकी है अभी, ठीक है। इस दो से भी दोनों को हम लोग गुना करेंगे, तो सबसे पहले इसको गुना करेंगे तो ये हो जाएगा दो दूनी चार, तो एक डिजिट छोड़ करके यहां से लिखेंगे चार, दो दूनी चार, यहाँ पे नहीं लिखेंगे, ठीक है, एक अंक यहाँ पे हटा करके लिखेंगे, ठीक है, ये चीज का ध्यान रखना होगा आपको। और फिर इस दो को इस दो से भी गुना करेंगे तो ये हो जाएगा दो दूनी चार, तो चार को हम लोग लिखेंगे यहाँ पे। अब हम लोग इसको क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। जोड़ हम लोगों ने पहले ही सीख चुके हैं, तो चलिए इसको जोड़ लेते हैं। चार यहाँ पे कुछ नहीं है तो सीधा सीधी यहाँ पे चार आ जाएगा। फिर इस चार में इस चार को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा आठ, और ये चार में कुछ नहीं जोड़ना है तो ये सिर्फ चार रह जाएगा, ठीक है। यानी कि अगर हम लोग बाईस को बाईस से गुना करें तो ये हो जाएगा हमारे पास चार सौ चौरासी। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल पे चलते हैं। यहाँ पे हमें गुना करना है, एक का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे तो एक तिया तीन लिखेंगे, फिर उसके बाद इस एक को इस एक से गुना करेंगे तो एक एकम एक हम लोगों ने पढ़ा है तो यहाँ पे लिखेंगे एक। फिर इस तीन को इस तीन से भी गुना करेंगे तो तीन तिया लिखेंगे यहाँ पे नौ, एक अंक छोड़ करके यहाँ पे लिखेंगे नौ, और फिर इस तीन को एक से गुना करेंगे तो तीन एकम तीन लिखेंगे, ठीक है। अब इसके बाद क्या कर देंगे, इस दोनों को जोड़ देंगे, ठीक है। तो हम लोग इसको जोड़ देते हैं। यहाँ पे तीन में कुछ नहीं जोड़ना है तो ये आ जाएगा तीन, क्योंकि हम लोग हासिल वाला भी जोड़ सीखे हैं तो यहाँ पे यूज होगा। जैसे कि एक में अगर हम लोग नौ जोड़ेंगे तो ये होता है दस, तो दस के हम लोग लिखते हैं जीरो और एक कैरी होकर के आता है यहाँ पे। इस एक को इस तीन के साथ जोड़ेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा ये चार। चलिए अब नेक्स्ट एग्जाम्पल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पे हमें देखिए अठारह को ग्यारह से गुना करना है तो एक को गुना करेंगे आठ से तो एक अट्ठे आठ होगा, फिर एक का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे तो एक एकम एक, ठीक है। फिर इस एक से भी दोनों को गुना करते हैं तो सबसे पहले करेंगे एक का पहाड़ा एक आठ बार पढ़ेंगे तो एक अट्ठे आठ होगा, उसको लिखेंगे यहाँ पे, और फिर एक एकम एक तो उसको लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। अब इस दोनों को हम लोग क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, तो आठ में कुछ नहीं जोड़ना है तो यहाँ पे आठ आ जाएगा, फिर एक में आठ जोड़ेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा नौ, ठीक है, और एक में यहाँ पे कुछ नहीं है तो ये सीधा एक आ जाएगा यहाँ पे।
बढ़ते हैं अब नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। यहाँ पे देखिए दो का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे तो दो दूनी होगा यहाँ पे चार, फिर इस दो को इस चार से भी गुना करेंगे तो दो चौका हो जाएगा आठ, ठीक है। फिर यहाँ पे इस दो को इस दो से गुना करेंगे तो दो दूनी होगा यहाँ पे चार, और इस दो को अब लास्ट में इस चार से भी गुना करेंगे तो ये हो जाएगा दो चौका आठ। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, जोड़ेंगे। तो चलिए जोड़ते हैं इसको। चार में कुछ नहीं जोड़ना है तो यहाँ पे चार आ जाएगा। उसके बाद देखिए आठ और चार को जोड़ेंगे तो ये होगा बारह। बारह के हम लोग क्या लिखते हैं, दो लिखते हैं और एक कैरी होकर के आएगा यहाँ पे, ये वाला एक और ये आठ, ये हो जाएगा नौ, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। यहाँ पे हमें गुना करना है एक को सात से, तो एक सत्ते लिखेंगे सात, फिर एक को गुना करेंगे छह से तो एक छक्के हो जाएगा छह, फिर एक को गुना करेंगे सात से तो एक सत्ते यहाँ पर लिखेंगे सात, और फिर एक को गुना करेंगे छह से तो लिखेंगे एक छक्के छह। अब इस दोनों को हम लोग जोड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सात में कुछ नहीं जोड़ना है तो ये सात आ जाएगा यहाँ पे। फिर छह में अगर हम लोग सात जोड़ते हैं तो ये होता है तेरह, तेरह के हम लोग लिखेंगे तीन और एक कैरी होकर के जाएगा यहाँ पे, इस वाला एक और ये छह को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा सात, तो सात लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। अब आपको बताना है कि अगर हम लोग दस को गुणा करें तो इससे तो कितना होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching video.